असलाम अलेकम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन, मैं मुहम्मद बकास हूँ, आपका कैमिस्ट्री टीचर और यह है आपका चैनल MWS कैमिस्ट्री और इस लेक्चर में हमारा यह गैसे वाला फिस्ट इयर कैमिस्ट्री का चैप्टर है, इसमें मैं आप से क्वेस्ट्न नमबर एक्सरसाइज के जो नुमेरिकल्स हैं, चैप्टर नमबर 3 के क्वेस्ट्न नमबर 21, 22, 23, 24 का स्लूशन आपसे डिस्क्स करूँगा और आपको सिखाऊंगा कैसे हमने इनको सॉल्व करना है प्रिवियस गैसर वाले लेक्ट चैप्टर पे, मेरे जो दो लेक्चर हैं, उसमें ऒर मेरा पहला लेक्चर था, उन दोनों के मैं लिंक दिस्ciendo में दे रहा हूँ, उसे मेरे, एक्जामपल 1 से लेके example 8 तक first lecture में cover की फिर मैंने 16 से रेके 20 questions तक second lecture में उसको cover किया था अब यह हमारा third lecture है on guesses तो आईए इसको start कर लेते है question number 21 पहले इसके तीन parts है मैं आपको थोड़ा से बता दू यह तीनों parts एक ही तरह से हो जाएंगे Graham's law से related हैं यह पहले हमें इसकी statement को समझना होगा statement में वो क्या बता रहे हैं वो कहते है आपके पास ना दो gases है अच्छा आपके पास पहली gas है volume of gas A यह उसने आपको दे दिये इसको मैं VA बोल देता हूँ और यह है 150 decimeter cube एक और gas है उसका volume वो कहते है आप बताओ volume of gas B यह कहता है यह आप बताएं यह कितना होगा तो यह हमारे लिए unknown value है एक चीज़ उसने हमें बताई है वो कहता है दोनो gases आपस में कर रही है diffuse और equal rate से कर रही है यानि दो gases है दोनो gases different है लेकिन उनका rate of diffusion आपस में मिलने का rate है वो equal है अब वो equal है लेकिन दोनों की densities का difference है अब दोनों की densities का difference है तो फिर वो equal rate से कैसे मिल सकती है यह हमारा कौसर है इस पर हम आते हैं बाद में लेकिन वो कहर रहे है जो gas की density A A की density है और जो gas B की density है इनके दरमयान जो ratio है वो 1 end 1.50 की है यानि यूँ समझ लो अगर gas A की density 1 है तो gas B की density 1.5 gram per decimeter cube होगी ठीक है यह जो भी उसके unit होगे clear अब वो कहते है आप सिरफ volume of gas B find करो तो एक तो बात बड़ी clear है यहां पे लगेगा grahamla according to grahamla grahamla के मताबिक क्या है हमारे पास यह कहता है हमारे पास rate of A divided by rate of B rate of defian और defian की बात करूँ यह equal होगा यहां पे हम density भी यूज कर सकते हैं और molecular weight भी यूज कर सकते हैं तो यहां पे A इस तरह आ जएगा और सारे का हमने ले लेना है square root तो यह हमारे पास equation है according to grahamla ठीक है तो यहां से इस equation का हम यूज करेंगे इस numerical problem को solve करने के लिए अब एक चीज़ आपने देखनी है स्टुडेंट्स यहां पे हमें volume given है लेकिन यहां पे rates है density वाला तो समझ में आता है ठीक है वो यहां से हम दे लेंगे लेकिन volume यहां पे तो rate आ रहे है ना तो volume कहां से ने तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ according to graham धा rate of define और इंवर्सली रिलेट करता है square root of density के जब pressure और temperature को हम constant रखते हैं यह तो बात बिलकुल clear और understand है ठीक है जी अब यहां पे density को देखे न तो density बरापर होती mass per unit volume इसका मतरब density का इनवर्सली रिलेशन होता है किस के साल है volume के साल हाँ अब यहां पे हमें बलकुल clarity मिल जायएगी देखो rate का इनवर्सली रिलेशन density के साल है and density के distance के root के साल और डेंस्टि का इन्वर्सर रिलेशन वालिम के साथ है तो इसका मतब वालिम का और रेट का आपस में डारेक्ट रिलेशन बनेगा Is that clear? इसका मतब जिस गैस का वालिम ज्यादा है है ना उसकी डेंस्टि कम होगी और उसका जो rate होगा वो भी ज्यादा होगा अगर gas का volume ज्यादा है उसके density कम होगी फिर उसका rate of defian या defian ज्यादा होगा मेरा ख्याल है कि आपको clear होगा इसका मत्तब जहां पे हम rate यूज करते है rate वहां पे हम volume भी यूज कर सकते हैं तो यहां rate की जगए मैं volume लिखके देखता हूँ तो देखो हमारे पास equation बनेगी V of A, V of B is equal to बनेगा हमारे पास density of B over a density of A और इस सारे कादे का square root अब जिस्ट आपने volumes पूट करने है तो मेरा ख्याल है कि आपको समझ आगी होगी rate का और volume का अपस में directly relation है मैं rate की जगा volume पूट कर सकता हूँ तो मैंने न अब volume मुझे ए का given है वो है 150 decimetre cube unit में लिख रहा है यहां पे volume of B मैंने find करना है density मुझे given है B की 1.5 यह जो ratio उसने विजाए थी और 1 यह मत्तुत अब जिस्ट हमने इसको solve कर लेना है ठीक है solve कैसे करेंगे आप ना इस VB को इदर ले आओ ऐसे और यह सारा इस तरह आएगा यह divided by 1 का मत्तब यह 1.50 रह जाने है ठीक है तो यहां पे 150 है यह इदर आके नीचे हो जागा 1.50 और इसका square root अब आपने करना क्या है calculator से इसका square root लेना है जो answer आएगा 150 और वो उसको आपने solve कर लेना है 150 को उपर और नीचे यहां पे जो इसका answer आएगा पो तो यह VB की value आजएगे अब यह आएगी VB की value volume of B यह आएगा 1.22.5 decimetr cube round about करके बता रहूं आपको ठीक है 1.22.5 decimetr cube अब आखरी चीज जो मैं 150 decimetr cube और इसी का यह जो volume of A है इसी की जो हमारे पास density कितनी थी 1 थी तो density कम थी यह देखें तो volume ज्यादा था है ना अच्छा फिर अब जो हमने volume निकाला वो कितना है 122.5 इसका मतलब volume कम हुआ तो ultimate B की density ज्यादा थी इसी लिए इसी लिए दोनों का rate equal है क्यों equal rate से diffuse कर रही है क्योंकि दोनों के volume और density का फर्द जी इस lecture में अब हमारा next numerical है question number 21 का part B बहुत जल्दी quickly हम इसको solve कर लेंगे वो कहता है हमारे पास एक porous medium है वहां से gas diffuse कर रही है यह diffuse क्या लो वो hydrogen है वो 500 cm3 उसका rate है यह उसका basic volume है यह भी याद रहे और मैंने previous ही numerical में इसके part A में आपको बताया volume और rate का आपसमें direct relation है तो hydrogen का volume है वो इतने cm3 है और वो 0 degree sandy rate पे किसी वो porous medium से diffuse कर रही है जिस rate से कर रही है उसने आपको बता दिया अब वो कहता है आप बताओ उसी porous medium से oxygen gas कितनी जल्दी quickly मतब कितना जल्दी करेगी या कितना कम जल्दी करेगी तो आपको खुद देखने है देखो hydrogen lighter gas oxygen ज्यादा heavier gas तो यह थोड़ा slow diffuse करेगी तो यह कितनी बाहर जा सकेगी यानि इसका कितना volume बाहर जा सकेगा वही इसका rate होगा तो हम देखेंगे यह कितनी ज्यादा बाहर जा सकती है उसी same porous medium से और उसी temperature zero degrees centigrade दुबारा देख लो एक gas एक porous medium है वहां से hydrogen gas कितना diffuse कर रही है 500 centimeter एक मिनट में पर मिनट उसने time दिये at temperature zero degrees centigrade उसी hole में से यह oxygen gas कितनी escape कर सकती है within the same time और temperature भी same रहे तो तो देखो एक बात बड़ी clear है यह again grams ला है तो यहां पे rate of hydrogen divided by rate of oxygen यह equal होगा हमारे पास molecular यहां पे molecular weight use करूंगा क्योंकि यहां पे given नहीं है gases के नाम पता है तो gases के अगर नाम पता है तो मुझे इसके molecular weight निकालने में कोई problem नहीं होगी तो नीचे मैं लिखूंगा तो अगर मैंने उपर hydrogen लिखी तो ऊपर O2 आजेगी नीचे H2 आजेगी तो यह इसका बन गया square root इससे मैं इसको solve करूंगा तो इसका answer 16 आएगा यहनि के 16 तो मेरे पास बनेगा 500 divided by RO2 और यह मैंने RO2 लिख है ठीक है I hope कि यह clear होगा और ऊपर आगया इसको जब आप solve करोगे तो 16 16 का square root लोगे तो 4 I think आएगा तो 4 को अब आप RO2 को इधर ले आओ पस इसको तो आगे solve ही करना है ना तो 500 divided by 4 होजएगा तो यह कार दें तो जिब आप इसको overall solve करोगे तो यह 125 cm के बार यह का करके देख लें आप calculator से कर लें मैं इसको वैसे कार नहीं यहां से लग गया था तो यह मेरे पास इसका answer आज़ेगा I hope के यह आपको easy sun numerical बिलकुल clear होगा अब हम इसके part C पे move करते हैं जी तो students हमारा part C इसमें वो कहता है हमारे पास एक unknown gas है और एक hydrogen gas है वो एक pin hole से effuse कर रही है तोनों gases hydrogen gas जितने rate से effuse कर रही है उस pin hole से जो unknown gas है उससे इतने गुना कम effuse कर पाती यह अगर hydrogen एक volume एक centimeter cube निकलेगी तो जो हमारे पास unknown gas है उसका volume एक भी नहीं होगा वो तकरीबन 0.27 9 centimeter cube वाँ से escape कर पाएगी तो कहता है बताओ उस जो unknown gas है उसका molecular weight कौन से है कितना होगा ठीक है hydrogen gas है इसका molecular weight तो हमें पता है कितना होगा two point यह two पूरा ही मुकमल two grams per mole ठीक है यह hydrogen का हमारे पास molecular weight है तो अगें ग्राहम जरा यहां पर use होगा उपर आजेगा अगर R of H2 बहुत असान है और यह बिल्कुल मिलती जुलती है यह जो numerical है यह बिल्कुल हम इसको compare कर सकते हैं गालबन हमारी example number seven है ठीक है? तो यह उससे काफी ज़्यादा relate कर रही है तो नीचे हमारे पास X आजेगा उपर फिर हमारे पास molecular weight of X होगा नीचे molecular weight of hydrogen होगा इसका square root टर लेंगे यह हमारे पास grams लाओ गया अब जो R of H2 है यह हमें given है 1 और यह हमें 0.279 और यह जो molecular weight है यह हमने मालूम करना है Mx का नीचे मेरे पास hydrogen का molecular weight 2 है हम मैं क्या करता हूँ मुझे Mx की value मालूम करने लेकिन इसका square root आ रहे है मैं दोनों तरफ square कर देता हूँ तो 1 over 0.279 इसका भी square कर लेते हैं तो सिर्फ मेरे पास यह वारी value आ जाए क्योंकि square root से square cancer हो जाएगा ठीक है आपने बस इसको solve कर ले ने अब जब आप इसको solve कर लोगे तो मेरे पास मैं direct click देता हूँ calculator से जब आप इसको solve करोगे तो answer तकरीबन यह आ जाएगा इतना gram per mode So this is the molecular weight of our unknown कि यह 10-12 minutes में आपको यह तीनो examples numerical समझा आ गया होगे आएए अब हम question number 22 पे move करते हैं जी students अब हम question number 22 पे move करने लगें question number 22 को अगर आप solve करना चाहते हैं easy ली तो आपको number of moles avogado number यह सारे concept आपको आने चाहिए ठीक है बहुत simple है वो कहता है हमें number of molecules निकाल के दें और number of atoms यह दोनों चीजें avogado number से relate करते हैं यारी हमारा chapter number one उसमें से है कहता है हमारे पास 20 cm cube of methane है at 0 degree centigrade and 700 mm of mercury pressure पे इसके अंदर आप molecules की और atoms की तादात पाइंट करके दें कितना कुछ उसने पूछा है उसरफ बताया के 20 cm cube हमारे पास methane gas है at 0 degree centigrade and 700 mm of mercury बताया भी काफी कुछ है और पूछा उसके अंदर number of molecules और number of atoms है same scenario यहां पे भी है तो मैं सिरफ यह solve करूँगा यह आपके रिए assignment होजेगी यह आप easy यह मेरे पास है 20 cm3 मैं ना इसको decimeter cube में change करूँगा मैं क्यों करूँगा change अच्छा मैं इसको thousand से जब divide करूँगा तो यह 20 into 10 is to power minus 3 decimeter cube आजेगा मैं इसको यह भी लिख सकता हूँ 2 into 10 is to power minus 2 decimeter cube I really hope कि यह आपको clear होगा वैसे भी 0.002 भी आप इसको कर सकते थे मैंने ऐसे लिख दिया ठीक है यह मैं इसको solve अब methane का जो मेरे पास अच्छा मैं यह क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मुझे number of molecules निकाले ना मैं यह आपको पहले clear कर दूँ अगर मुझे number of molecules of methane निकालने है तो मुझे अगर number of moles of methane पता होंगे मैं इसको सिरफ avogaddo number से multiply कर दूँगा मुझे यह formula पर focus करना है ठीक है यहाँ पर यह जो मैंने capital N लिखा है this is for number of molecules for methane, methane gas के यह number of moles है जो यहाँ हम find करेंगे given data से तो यह methane के और यह avogaddo number है 6.02 2 into 10 is to power 23 आपको बड़े इच्छे से पता है तो इसका मतब सब सबसे पहले मुझे number of moles निकालने है methane के और number of moles निकालने के लिए मेरे पास जो formula है वो general gas equation से ही है PV is equal to nRT अब तो आपको clear हो रहा होगा कि मैं किस तरफ आपको लेके जाने वारा हूं मुझे चाहिए यहां पर pressure वो उसने दे दी है 700 mm mercury मुझे V चाहिए वो उसने दे दी है 20 जिसको मैं यहां पर decimeter cube में निकाल चुका हूं क्यों decimeter में चेंज किया यह भी बिताता हूं आपको इसके बाद number of moles हमने निकालने R की value हमने खुद लिखनी है T temperature हमें यहां पर 0 degree 70 rate given है पहले मैं R की value लिखता हूं देखो general gas constant 0.0821 atmosphere decimeter cube per mole और per kelvin यह हमारे पास आगी R की value अब इसमें जो unit use हो है ना decimeter cube है इसलिए volume को मैंने किसमें change किया decimeter cube में atmosphere है इधर मुझे mm mercury में given है मैं पहले pressure को change करूँगा किसमें भरा atmosphere में तो 700 mm को मैं 760 mm से जब divide करूँगा तो मेरे पास वह atmosphere में आजेगा और वह answer आएगा 0.8 यह मुझे देखना होगा कितना आ रहा है exactly यह आ रहा है 0.921 0.921 0.921 atmosphere ठीक है यह आप calculator से कर लोगे तो यह मेरे पास आ गया pressure किसमें भरा यह यह atmosphere में आ गया अब temperature हमें उसने 0 degree centigrade दी है तो 0 degree centigrade को अगर मैं Kelvin में लिखूँ तो temperature मेरे पास बन जाना है 273 Kelvin अब यह सारी values को आप यहां पे put करोगे pressure की value मेरे पास है 0.921 volume की value मेरे पास 2 into 10 is to power minus 2 2 थी ठीक है यह मैं यहां से चलो इसको बाद में लिख लूँ अब यहां N की value मैंने find करनी है methane के number of moles R की value 0.0821 है और temperature की value 273 है तो इसको सारे को जो मैं solve करूँगा तो मेरे पास number of moles of methane आ जेगे मैं direct देख लेता हूं कितने आ रहे वो तो यह आ रहे हैं हमारे पास 8.2 into 10 is to power minus 4 moles 8.2 into 10 is to power minus 4 moles यह मेरे पास के आगे number of moles of yes methane gas तो मैंने number of moles of methane find करी अब मुझे ना number of molecules find करने मैंने अभी formula लिखा था दुबारा लिख देता हूं मुझे number of molecules of methane find करने यह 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 मैं number of moles moles of methane को multiply कर दूंगा avogado number से यह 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 6.02 into 10 is to power 23 करें आगे पास यह कितने 8.2 into 10 is to power minus 4 और इदर है 6.02 into 10 is to power 23 prefix तो मेरे खियल मैं आपको solve करने आते हैं सिदे सिदे यह यह इस 23 में से यह 23 में से minus 4 करो तो वह 19 बचेगा 8.2 को इससे multiply करो तो जो answer आएगा बाद में उसमें जो prefix को आगे पीछे करके solve करना हो तो मैं लिख देता हूं कितना answer आ रहे है जी 4.94 into 10 is to power 20 molecules 4.94 into 10 is to power 20 molecules यह अगर values थोड़ी बहुत गलत हो तो आप calculator से खुद इसको ठीक कर सकते यह तो calculation है ना सारी तो यह अब आपने number of atoms भी find करने है अब देखो हमारे पास total molecules कितने हैं 4.94 into 10 is to power 20 molecules अब अगर हम एक molecule की बात करें methane के एक molecule में कितने atoms हैं यहां पे देखो CH4S का formula है तो एक molecule में 5 atoms हैं ठीक है तो इतने molecules में फिर कितने atoms होंगे हम 5 को इससे multiply कर देंगे ठीक है यहां पे आपको थोड़ा सा बता देता हूं guide कर देता हूं बाकि आप कर लेना खुदी देखो एक molecule है one molecule of CH4 contain atoms तो इसमें कितने atoms होंगे yes of course 5 होंगे तो मेरे पास total molecule है 4.94 into 10 raise to power 20 sorry 20 molecules contain molecules of methane contain atoms इसमें कितने atoms होंगे तो मैं 5 को multiply कर दूँगा 4.94 into 10 raise to power 26 I really hope कि यह numerical भी आपको बिल्कुल clear होगा इसका जो B part है बिल्कुल इसी तरह है सिरफ फरक क्या है यहां पे आपको ammonia gas given है ठीक है यह फरक आ गया volume का फरक आ गया temperature यहां पे 100 है और pressure उसने औरड़ी आपको atmosphere में दे दिया इसके एक molecule में 4 atoms होंगे तो इसको 4 से है multiply कर दोगे molecule जब आप निकाल लोगे so that's it about your question number 22 यहां तक अगर आपको आपका बिल्कुल समझ आ गया है तो इसको like कर दें और अपने friends के साथ इनको इसकी जरूरत है उनके साथ share कर दें अब हम आगे बढ़ेंगे हमारे पास next question number 23 तो आईए अब हम move करते है question number 23 पे question number 23 question की statement पढ़के तो लगता है बड़ा मुश्किर है लेकिन question इंतहा ही असान है question में वह कह रहा है हमारे पास 10 is to power 20 molecules है यह बहुत number of molecules है लेकिन आवगेड़ो नंबर से काम है 10 is to power 20 molecules है हमारे पास हर gas के hydrogen के oxygen के और carbon dioxide के add standard temperature and pressure वह कहता है तीनों gases के आप masses को find करो पहला हमारा part इस question का यह है फिर वह कहता है अगर हम इसके temperature को बढ़ा दें standard temperature हमें पता है 0 degree centigrade होता for gases उससे बढ़ा के उसको 100 degree centigrade कर दें तो फिर mass पे क्या फरक है गत्वान सरे कोई फरक नहीं पड़ना क्योंकि temperature का mass के साथ कोई relation नहीं होता mass is the अगर हम इसको define करें यह quantity of matter को कहते है कि किसी चीज़ के अंदर matter कितनी मौझूद है तो जाहरी बात है हम temperature change करके matter को तो change नहीं कर सकते ठीक है उस तरह से तो कोई फरक नहीं पड़ना तो एक तो मैंने शुरू में यह आपको solve करके दे दिया पीछे तो बचा हमने message इनके कैसे point करने तो वो हम देख लेते हैं देखो हमें यहां पे यह basically chapter तो हम third यहां पे कर रहे हैं लेकिन यह example जो है यह जो question जो है basically chapter number one जो हमारा basic concept है उसमें से है और यहां पे भी same avocado concept use होगा तो we know हम क्या जानते हैं according to हम वैसे तो बहुत कोई जानते हैं लेकिन according to हमारा basic concept avocado number के मताबिक अगर हम number of molecules find करना चाहते है number of formula लिख दे तो हम पहले number of molecules तो यह बराबर होता है number of moles को अगर हम number of moles का formula भी क्या है mass in gram over me molar mass and multiplies by avocado number यह तो मेरे ख्याल में सारे बच्चों को सारे students को I think आता होता है ठीक है अब number of molecules हो में केते हैं let's suppose यह मैं कर रहा हूं for hydrogen this is for hydrogen gas तो यह मैं hydrogen के लिए कर रहा हूं यह सारा कुछ ठीक है number of molecules हो सारों के मैं यह के लिए करूंगा बाकी आपने खूद कर लेने 20 अब यहां mass in gram यह हमने find करना है मैं इसको M में लिख देता हूं M of hydrogen let we write it M of H2 यह नि हार्डोजन का mass और यहां molecular weight hydrogen का होता है 2 grams per mole यह 2.016 भी लिखना है तो लिखने इंटु एवगैडो number 6.02 into 10 is to power 23 अब इसको हमने solve करना है आप ऐसे करो इसको इधर रहने तो इन दोनों को इधर ले जो तो मेरे पास 10 is to power 20 पहले था यह नीचे घूमेगा यह 2 तो ऊपर आएगा और यहां बचेगा 6.02 into 10 is to power 23 और बराबर में आज़ेगा mass of hydrogen यहां पर prefix आप solve कर लोगे इसी दे सी दे उपर आके 10 की power minus 3 रहे ज़ेगी ऐसी होगा ना 10 की power minus 3 हो ज़ेगी ना यह 23 है उपर 20 positive की value तो वह minus 3 रहे ज़ेगी बाकी जस्ट आपने 2 से 6.02 को divide करना है और यह हमारे पास mass of hydrogen आज़ना में देखके लिख लेता हूं आपने ऐसे नहीं करना 3.32 into 10 is to power minus 4 ग्रैम्स आज़ेगा इसको जब आप solve करोगे नो यह इतना आना है मैं आपको करके बता जाए तो 0.332 आना था 332 ठीक है into 10 is to power minus 3 ग्रैम्स यह आना था mass of hydrogen तो अगर इसको further हम solve करें इस point को इधर ले आए अगर तो 3.32 into 10 is to power minus 4 ग्रैम्स बनेगा इसी तरह आप बाकी gases के भी masses को find कर सकते हो और आखरी चीज़ मैं आपको lecture के आज सोरी lecture कह रहा हूं इस numerical के solution से पहले बता चुका हूं कि masses पे pressure और temperature का कोई effect नहीं होना I really hope कि यह भी बैसे तो बहुत बड़ा लगता है आप solve करोगे तो ज्यादा हो जाएगा क्योंकि आपने अभी oxygen के लिए इसको solve करना है carbon dioxide के लिए भी करना है तो यह आपने खुद कर लेना है मैंने आपको तरीका बता दिये अब हम आखरी question 24 पे आ रहे हैं और यह जो question 24 है ना यह बहुत ज्यादा related है वेंडर वाल एक्वेशन से बलके हैई फ्रॉम वेंडर वाल एक्वेशन और जेनल गयास एक्वेशन का यूज करके मैं इसको solve करेंगे और यह जो question 24 है हमारा यह example हमने करी थी इसी चैप्टर में लास्ट वाली थी 8 यह उसी के जैसे है तो आईए अब हमसको solve कर लेते हैं फिर यह हमारा lecture खतम हो जी तो स्टूडेंट्स अब हम हमारे आखरी question की तरह move करते हैं 24 की तरफ और इसमें वह कहता है हमारे पास harmonia gas है जिसके दो मोल हमने लिए वालीम उसका इतना है temperature इसको मैं Kelvin में बदलूँगा तो 300 Kelvin आजेगा direct में लिख देता हूं ठीक है यहां को प यूज़ करेंगे तो पहले हम A इसका जो सोरी part 1 है उसको solve कर लेते हैं वहाँ पे PV is equal to nRT यूज़ होना है यहां से हम P की value निकालेंगे ठीक है तो P की value हमने find करनी है volume हमें 5 decimeter cube given है n की value उसने 2 दे दी है r की value 0.0821 होती है temperature हम यहां पे लेने कितना 300 तो यहां से जस्ट पांसर यहां पर आएगा 9.8852 आ रहे है 9.852 एटमॉसर तो इस इस दी प्रेशर विच्टी गैस एग्जर्ट ठीक है अब जब वह आईडियली भी करें यह भी साथ याद रखें अब जब नॉन आईडियली भी करेंगे यह रियल गैस की तरह तो हम बैंड वाल एक्वेशन तो हमारे पास क्या था वो पी प्लस एन स्केर ओवर वी स्केर इंटु वी माइनस एन बी इस इक्वल टू एन आर टी तो एक्वेशन दे के थोड़ा सा एक दफा बंदा ढर जाता है है इसमें इतना कुछ पूट करना है तो ऐसी परेशानी है आपको नहीं होनी चाहिए यह आरु था करना के के यहां पर दो है तो हैं पर दो क्यूर होजाएगा है वी वालीम हमारे पास पंच है यहां पर पांच कभा स्केर्द कर देंगा इस को इंटु आजेगा वी की वेल्य ऑगेई पांच है हांजी माइनस एन की दो वैल possids की वैल्यू बी की वैलियु हुम just solve करना है, ठीक है, मैं solution का तरीका भी आपको थोड़ा बता देता हूँ, P plus, अब दो का square चार होता है, चार को इससे जरब देनी है, आपने 4.17 को आपने 4 से multiply करना है, तो यह तकरीबन 16.something जो भी आएगा यहां पर इसका answer, divided by 25 होजेगा, ऐसे ही है, मैं चलो इसको लिख देता हूँ, 16.2 आ रहे है, let's assume, assume करूँ, तकरीबन इतना की आएगा, और इधर 5 माइनस यह सारा कुछ ना कुछ इसका answer आजेगा, ठीक है, इसको max कर देता हूँ, और is equal to यह सारा y कर लो आप, पहले भी मैंने ऐसे करके आपको उता दिया था, अब आपने simply करना के, मैं direct answer इसका लिख दूँगा, आपने इसको इससे divide करना है, कोई answer आएगा, उसको ऐसे लिखा रहने देना है, 5 में से यह minus करना है, कोई answer आएगा, इसका answer तो आपके पास आ चुका होगा, अब आपने न, सबसे पहले काम करेंगे, इसको कुछ नहीं करना, इसको ऐसे बढ़ा रहने दे, इस सारे answer को जाके इस वाले y से minus कर देंगे, sorry, divide कर देंगे, यहां से multiply हो रहा है, दूसरी तरह यह सारा जाके यूँ, यही five minus x, जो भी इसका answer आएगा, वो y से divide हो जाएगा, उसका answer आएगा, फिर आपने, उसका answer let's suppose z आ जाते हैं, यहां पे z, आपने कहने सर आप क्या कर रहे हैं, यहां बता रहूं, ठीक है, करना खुद है, कुछ काम खुद भी कर लिए, करो ना, तो यहां पर जाके यह minus ह हो जाएगा, वो सारा जो हमने यहां पर हमारा answer आएगा, तो यह हमारे पास pressure की value आजएगा, देखो मैंने कितनी जल्दी जल्दी इसको solve लिए, आप भी ऐसे कर सकते हो, इसको solve लेकिन examiner गलत कर देगा, तो 9.34 atmosphere आजाने है, 9.34 atmosphere बाकी आपकी मर्जी है, अगर आपको इसक अरावा कोई अचा तरीका लगता है, तो आप जरूर करें, यह pressure जाद है, जब gas ideally behave करती है, तो there are no forces of attraction among the gas molecules, they can strike with the wall of container more strongly, so they exert more pressure on the wall of container and if we talk about at ideal, sorry, at real conditions, so gases के इंदर forces of attraction होती है, तो molecule जो जाकर टकराने लगता है, इसको पीछे molecule थोड़ा सा attract करते है, तो वो उतनी force exert नहीं क third lecture on gases, I really hope कि आपको समझाया होगा, अगर आपको यह समझाया तो thumbs up, यानि इसको like जरूर कर दीजेगा, अलावपिस